आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे राजद के उन दो नेताओं के बारे में, जिसमें से एक नेता की पत्नी को टिकट मिल चुका है तो वहीं दूसरे के टिकट मिलने की चर्चा काफी तेज है। पर यह दोनों नेता NDA के बड़े बड़े धुरंधरों की बोलती बंद करके रख दिए हैं। इस पूरे खबर पर विस्तार से बात करें उससे पहले आपको बता दें कि अब लोकसभा चुनाव को लेकर रण क्षेत्र पूरी तरह से तैयार हो चुका है। बात करें NDA की तो NDA के सारे प्रत्याशी मैदान में उतर चुके हैं, तो वहीं इंडिया गठबंधन ने भी कुछ उम्मीदवारों का टिकट फाइनल कर दिया है, तो कुछ के एक से दो दिनों में फाइनल होने की उम्मीद है। लेकिन इन सब के बीच राजद के दो नेताओं की चर्चा खूब हो रही है, जिन्होंने NDA के बड़े बड़े धुरंधरों की बोलती बंद करके रख दिए हैं। यूं कहें कि इन धुरंधरों के पसीने छुड़ा दिए हैं, जिसका ही नतीजा है कि इन बड़े बड़े धुरंधरों के बचाव में उनकी पार्टियों ने नेताओं की फौज जिस लोकसभा क्षेत्र में ये नेता लड़ रहे हैं वहां उतार दी है। जी हाँ, हम लोग बात कर रहे हैं राजद के दो चर्चित चेहरे अशोक महतो और रितु जायसवाल का, जिन्होंने विरोधियों के पसीने छुड़ा दिए हैं। सबसे पहले बात करें अशोक महतो की तो इन्होंने तो कमाल ही कर दिया है, क्योंकि जिस सीट को लेकर बीते दिनों तक यह चर्चा हो रही थी कि इस सीट पर इंडिया गठबंधन का कोई उम्मीदवार ललन सिंह को टक्कर दे पाएगा या नहीं, जो कि अब अशोक महतो ललन सिंह को जबरदस्त टक्कर ही नहीं बल्कि ललन सिंह को चुनाव हराने की स्थिति में पहुंच गए हैं, जिसके पीछे का मुख्य वजह अशोक महतो ने जिस तरह पिछड़ों दलितों को एकजुट किया है वह है जो कहीं न कहीं ललन सिंह के पसीने छुड़ा रहा है। इसके बावजूद भी कि ललन सिंह के साथ इस बार अनंत सिंह भी हैं। वहीं बात करें रितु जायसवाल की तो आपको बता दें कि अभी यह तय नहीं हुआ है कि रितु जायसवाल शिवहर से चुनाव लड़ेंगी या नहीं। फिर भी जिस तरह रितु जायसवाल ने लवली आनंद के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है वह आनंद मोहन समेत पूरे जेडीयू नेताओं के होश उड़ा दिए हैं, क्योंकि रितु जायसवाल यह साफ साफ मीडिया में कह रही हैं कि एक दलित के हत्यारे को नीतीश कुमार ने उम्मीदवार बना दिया है, जिसको जनता कभी स्वीकार नहीं करेगी। खैर, यही है राजद के वे दो नेता जिन्होंने जेडीयू के बड़े बड़े धुरंधरों की बोलती बंद कर दी है। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।